नमस्कार, मैं श्रुति जैन एक बार फिर हाजिर हूँ आप सभी के सामने English in fast forward series में, जहां हम रोज़ एक शब्द सीखते हैं, अपने इंग्लिश को इम्प्रूव करते हैं, अपनी vocabulary को इम्प्रूव करते हैं। तो आज का जो शब्द मैं लेकर आई हूँ वो है Sack. Sack का मतलब होता है बर्खास्त करना, यानी कि बर्खास्त हम नॉर्मल हिंदी में जानते हैं कि बर्खास्त का मतलब होता है कि किसको निकाल दिया। हम कहते हैं ना कि मैं आपको यहाँ से बर्खास्त करता हूँ, यानी कि मैं आपको यहाँ से निकाल देता हूँ। उसी तरीके से हम दूसरे शब्द देखे हैं, चलिए देख लेते हैं कि उससे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। That is bounce. अच्छा, और इंग्लिश में हम मीनिंग देते हैं तो that is dismiss from employment, यानी कि आपको नौकरी से निकाल दिया जाता है, यानी कि आपको यहाँ से बर्खास्त कर दिया जाता है, अब आप यहाँ नहीं आ सकते। तो उसका दूसरा जो वर्ड है जो अलग अलग शब्दों में अलग अलग जगह यूज़ हो सकता है वो हम देख लेते हैं, वो है बाउंस, डिस्चार्ज। डिस्चार्ज अब हम देखते हैं, हम कहते हैं कि हमें हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मिल गया, तो वहाँ पे हम ये नहीं बोल सकते कि हमें बर्खास्त कर दिया गया है। हॉस्पिटल से आपको बाहर निकाला नहीं जाता, we get a discharge, हमें छुट्टी दे दी जाती है कि हाँ अब आप घर जा सकते हैं, तो that is discharge. तो इसी तरीके से मतलब उसका सेम रहता है, लेकिन जो वर्ड्स है उसका थोड़ा जो कंटेक्स्ट है वो डिफरेंट हो जाता है। उस तरीके से हम हर मीनिंग को, हर वर्ड को, हर सेंटेंस में अलग अलग तरीके से उपयोग में ला सकते हैं। तो ये जो दूसरा शब्द हुआ डिस्चार्ज, उसी तरीके से डिसमिस, टर्मिनेट, यानी कि आपको टर्मिनेट कर दिया जाता है, आपको यहाँ से निकाल दिया जाता है। ये सारे मतलब होते हैं Sack के और Synonyms होते हैं Sack वर्ड के। इसी तरीके से हम इसके उल्टे शब्द यानी कि ऑपोजिट वर्ड्स देख लेते हैं जो होते हैं Antonyms, वो है रिक्रूट, एम्प्लॉय, एंगेज, हायर। यानी कि आपने सुना होगा कि HR जो होते हैं सब कंपनीज के, उनका जॉब होता है रिक्रूटमेंट, यानी कि वो क्या करते हैं, what is that recruitment, यानी कि वो लोग हायर करते हैं, वो जॉब के लिए हायर करते हैं, वो कैंडिडेट्स को नौकरी देते हैं। They are making those persons come inside the company and do the job. तो वो लोग हायर कर रहे हैं, वो लोग ले रहे हैं, वो निकाल नहीं रहे, वो ले रहे हैं किसी कैंडिडेट को फॉर that particular job. तो ये सारे उसके ऑपोजिट वर्ड्स हो गए, एम्प्लॉय करना, किसी को एंगेज करना, किसी को लेकर आना। तो these are all the synonyms and the antonyms. उसी तरीके से एक सेंटेंस में हम देख लेते हैं कि किस तरीके से हम Sack वर्ड को एक सेंटेंस में उपयोग में ले सकते हैं। वो है they made him pay for his offence by giving him the sack. तो उसने जो गुनाह किया था उसके बदले में उन्होंने they have given him the sack, यानी कि वहाँ से बर्खास्त कर दिया, उसको निकाल दिया गया उस ऑफेंस के कारण। तो ये एक सेंटेंस था। इसी तरीके से और सेंटेंस बन सकते हैं, इसी तरीके से और इसका मीनिंग हो सकता है, इसी तरीके से और इसके सिनोनिम एंटोनिम हो सकते हैं। तो वो सारे आप जल्दी से ढूंढिए, अपनी रिसर्च कीजिए, मेरे साथ समझिए। और अगर कोई भी डाउट आ रहा है, कोई कमेंट आप करना चाहते हैं रिगार्डिंग your doubt, या फिर आपको कोई कंसर्न है, इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि इंग्लिश के अलावा भी मैं कोई सीरीज स्टार्ट करूँ, तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं and I will be coming up with that series very soon. तो आप पढ़ते रहिए मेरे साथ, इंग्लिश करते रहिए, अपनी vocabulary को स्ट्रॉन्ग। और इसके अलावा मैथ्स भी एक सब्जेक्ट होता है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, तो आपको कहीं नहीं जाना है, आपको बने रहना है Eduncle के यूट्यूब चैनल और साथ में टेलीग्राम चैनल Sarkari Naukari Ki Taiyari के तैयारी पर, जहां पे मैं आपको इंग्लिश के वर्ड समझा रही हूं और अंकित शर्मा सर आपको समझा रहे हैं शॉर्ट ट्रिक्स मैथमेटिक्स की, तो वो भी आप देख सकते हैं, उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो करते रहिए अपनी इंग्लिश और मैथ्स को स्ट्रॉन्ग और हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए और जितना हो सके इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो बने रहिए मेरे साथ और करते रहिए अपनी सरकारी नौकरी की तैयारी।
Now install all new Eduncle mobile app for a holistic learning experience of your higher education. From doubt solutions, preparation notes, exam updates and practice questions. Get all of these under one roof. Follow our social media for latest exam notifications and share your concerns with us through WhatsApp. Like the video, subscribe the channel and comment your suggestions down below. With Eduncle karo life की तैयारी।